यह देखिए यह मैंने यह 25 चेन बना ली अब हम इसको ऐसे पलट लेंगे आप चाहें तो ऐसे भी बना सकते हैं लेकिन थोड़ा सा फिनिश लुक आता है यह देखिए इस तरह से तो इसके लिए आप क्या करिएगा यह जो चेन आपकी है न इसको ऐसे पलटिएगा तो जो उ उबरा इससा है फरस्ट राउन में तो आपको पता है वैसे भी थोड़ी से प्रॉब्लम आती है तो पहली चेन स्किप कर देगे यह देखिए यह और नेक्स्टवाली चेन में जो पीछे का यह उबरा इससा है इसमें इनसर्ट करेंगे हुक को और सेम इस्टिच में 2 सिंग ऐसे घुसाया और सिंगल क्रोश्या बना लिया इसी तरह से हर उब्रोए हिस्से में बनाते हुए सिंगल क्रोश्या हम लास्ट तक आ जाएंगे और लास्ट में जब हमाया पास दो ये बच जाएंगे लास्ट वाली दो चेन बच जाएंगी तब मैं आपको दिखाती हूं क्य करना है first वाली एक skip किया है और उसके second वाली में हमने दो single crochet same chain में बनाई है यह देखिए इस तरह से हर chain में 1 single crochet बनाते हुए, मैं end तक आ गई यह हमाय पास यह पर 25 single crochet हो गई अभी जो last वाला chain space इसके देखिए उबरे वाले हिस्से में हमने hook को insert किया और यहां पर हम same space में 4 single crochet बनाएंगे starting में हमने same space में 2 single crochet बनाए थे और यह last वाले chain space में आपकी जितनी भी chain हो उसमें last वाले में आप 4 single crochet बनाएंगे 3 हमारी बन गई, 4 यह 4 थी, 4 single crochet बन गई, अब हम इस तरह से turn कर लेंगे और chain के इस side में पहले हमने इस side बनाए थी, अब chain के इस side में हर chain में, देखिए यहां तो हमने इस वाली में 4 बनाई हैं, यह वाला जो है यह इस में, तो हर chain में 1-1 single crochet बनाएंगे, तो इस side में 25 single crochet बने हैं, तो इस side में हमारे पास 25 single crochet बनेंगे और जो यह last वाला होगा, जहां से हमने start किया था, यहां पे आके हम देखेंगे कि हमने क्या किया है यह दिखिए, दूसी तब भी हमने chain बना ली, सभी में बनाते वे, यह सभी चैनों में 1-1 single crochet बनाई, अब हम यहां last में आ गए, तो last में हमने starting में 2 बनाए थे अब सेम इसी space में हम 2 single crochet और बना देंगे, एक और यह दो, तो total हमारे पास 4 हो गए, दो हमने start किया था तब बनाए, दो हमने end किया तब बनाए, तो जैसे इधर हमने 4 single crochet बनाए थे last में, उसी तरह चार इधर भी हो गए, दोनों तरह इक्वल हो गए, अब जो हमने starting में जो को visibility clear ना हो, इसे slip stitch से join कर देंगे, तो यह कुछ-कुछ हमारा base तयार हो गया, यह इस तरह से दिखाई देगा, अब आपकी जितनी chain हो, जैसे ही देखिए, अब यही same chain मैंने इसमें भी बनाई है, same chain इसमें भी बनाई है, लेकिन उन मोटा है, और hook का size थोड़ा पतला है, तो यह देखिए, size का difference आपको दिख रहा होगा, यह देखिए, दिख रहा है, कितना फरक हो गया size में, तो hook का size भी change करके, कई बार हम अपने project के size को बढ़ा सकते हैं, तो इसके बाद हमारा second round क्या होगा, हम सबते पहले यहाँ पे 3 chain लेंगे, इसमें 2 color use करें, 3 color use करें, ज हम 2 double crochet बनाएंगे, जो यह पहली यह chain है न, यह वाली, इसमें हमने 2 double crochet बनाने है, यह जो 3 chain है, यह भी आज है, double crochet I count होगी, यह, सेम इसी space में हम 2 double crochet बनाएंगे, एक, और एक यह, दो, तो यह 3 double crochet हो गई, एक, deep chain, 2 double crochet तो यह chain chain हो गई, उसके बाद हमें क्या करना है? दो space को हमें छोड़ देना है, और तीसरी double crochet हमें सेम space में, 3 double crochet बनाने हैं, इसमें हमने बना लिया, और 2 हम छोड़ देंगे, 2 chain हमने skip कर दी, छोड़ दी, तीसरी वाली चेन में हम तीन डबल कोशिया बना लेंगे एक, दो, सेम इस पेस में, दो और तीस यह तीन होगे तो यह तीन-तीन के ग्रूप हम बनाते जाएंगे इस तरह से दिखिए, अगर हम काउंट करें तो मैं आपको काउंट करके दिखाती हूँ इस जगह से हम काउंट कर रहे हैं तो एक, दो, तीन, चार, पांट, छेस, साथ, आट, नो, दस, ग्यार, बार, तेर, चौदर, पंदर, सोलर, सतर, ठार, उननिस, बीस, इकिस, बाइस, तेज़, और एक ही है चौबिस, चौबिस, यह तीन, तीन के ग्रूप हमारे बढ़े है तो इसी तरह से हम भी दो स्किप करेंगे, दो चेन स्किप करेंगे, थर्ड में और चेन के दोनों तरफ, इस साइड में भी और फिर यहां से ऐसे टरन होके हम यहां आ जाएंगे तो दो स्किप करेंगे, थर्ड में तीन डबल क्रोशिया, इसी तरफ से इसके चारों तरफ हम बनाते हुए, जहां से हमने स्टार्ट किया था, यहां तक हम आ जाएंगे फिर आपको दिखाते हैं, यह बहुत ही इजी है, और मुझे यह बहुत प्यारा लगता है तो आप जिन्होंने स्टार्ट किया है, वो भी बना सकते हैं, और एक ही चीज स्वेटर ही स्वेटर या सॉक्स ही सॉक्स बनाके बड़ा मोनटरल सा हो जाता है, तो आप कुछ डिफरेंट भी ट्राइ कीजेगा, और बहुत इजी है यह देखिए, यह हम लास्ट में आ गए, अब इसके बाद यह जो तीन चेन हमने स्टार्टिंग में लिखी, इसके टॉप में इंसर्ट करेंगे, और स्लिप इस्टेस से जोइन कर देंगे, यह इस तरह से यह हमारा सेकंड राउंड हो गया, आप थर्ड राउंड में हम यहां पे तीन चेन लेगें, एक दो, तीन और सेम जहाहा हम खनल के में थे छाएन किया है, उसी स्पेस में हम दो डावल क्रोशिय हम बना देंगे, ए एक बन गया, और यह समормके में दो डावल क्रोशिय आ हम क क्रीम कलर लिया है और इसमें दोनों इस राउंड में साथ साथ ही चलेंगे तो अब यहां पर हम यह इस तरह से पकड़ लेंगे और एक सेकेंड वाला कलर अपना लेंगे और इसको अपने डबल कुरूचे को कम्प्लीट कर देंगे ठीक है अब हम यह जो सेकेंड इस्पेस है हमारे बाद इसमें हम यह जो उन जोड़ा था इसको भी ले लेंगे साथ में दबाते जाएंगे सेकेंड इस्पेस में हम तीन डबल कुरूचिया अपने सेकेंड कलर से बनाएंगे ठीक है यह फिर उसके बाद दोनों कलर साथ साथ चलाने है यह third वाले जो double crochet है हम first color से complete करेंगे यह तरह से और फिर यहांपर next space में हम first color से तीन double crochet बनायंगे, do double crochet और तीसरी वाली double crochet को complete हम अपने जुन नया color होगा, उससे करेंगे इसी तरह से एक में ब्लू कलर, एक में क्रीम कलर, एक में ब्लू, एक में कीम, चाओ तरप से बनाते हुए हम इधर आ जाएंगे बस ध्यान रखेंगे जो थर्ड वाली डबल कोशिय है मैं अपने नए कलर से उसे कंप्लीट करेंगे और दोनों कलर को साथ इधर ही रखेंगे उनको, एक, दो, और ये तीन, अब इसको हम ब्लू वाले कलर से कंप्लीट कर देंगे ये इस तरह से, देखे, पीछे ये ऐसे दिखाई देता है, ठीक है, इसी तरह से एक एक कलर ये देखे एक ब्लू, एक क्रीम, एक ब्लू, एक क्रीम इस तरह से बनाते हुए, चारो तरह बनाते हुए, जहां से हमने स्टार्ट किया था तीन चेन से, उसके टॉप में हम फेसे सिंग्ल स्लेवेस्टेस से जोईन करदेंगे यह देखिए, यह हम last में आगे, एक blue एक cream करते हुए, अब यहाँ last में, यहाँ पर मेरे पास cream है, यहाँ पर blue है, और जो starting की तीन chain हमने बनाई थी, इसके top में hook को insert करके, और slip stitch से से join कर देंगे, अब यहाँ पर हम चाहें था, अपने first tune को stop कर देंगे, क्योंकि यह इसके बाद वाला जो round है, यह एक color से बनाई, तो हमें यहाँ पर क्या करना है, हर round को start हम तीन chain से ही करेंगे, और इसी देखिए, यहाँ तीन chain से start करी, और same space में हम दो double crochet बना लेंगे, फिर यह next space में, तीन double crochet, फिर यह next space में, एक, दो, और एक यह तीन, ठीक है, फिर इसके next में, इसी तरह से, और यह जो oon हमें दिख रहे है न, पीछे round में जो हम ले गए है, इसको भी ऐसा करेंगे, कि इसी में साथ में ले दे जाएंगे, तो यह finish ऐसा दिखेगा, यह हर space में, second color से, तीन, तीन double crochet बनाते वे, जहां से हमने start किया था, यहां पे आ जाएंगे, तो यह देखे, यह बाला round हमारा, दिख रहे है, यह देखे, इस तरह से यह आपको flower का look समझ में आने लगा होगा, थोड़ा थोड़ा सा यह पर्स का भी shape नीचे से लेने लगा है, तो सेम यही pattern हमें repeat करना, देखे, last में आ गए, अब यह जो तीन chain स्टार्टिक में बनाई थी, इसके third chain में hook को insert करेंगे, और slip stitch से जोड़ करेंगे, यह इस तरह से जोड़ लिए, अब हमें यही पर तीन chain बना लेनी है, हर round start करने से पहले तीन chain बनानी है, और उसके बाद इसी space में हमें एक, दो, दो double crochet बना लेनी है, और उसके बाद फिर हमें अब हमें फिर से अपना first color यह देखे नीचे हमने छोड़ दिया था, साथ में हमें यहां तक लाना था, लेकिन मेरा यहां छोड़ गया है, आप साथ में लाइएगा, अब यह second double crochet को हम अपने first color से finish करेंगे, जैसा कि पहले के round में कर रहे थे, और दोनों color को साथ लेते वे अब हम एक cream एक blue इस तरह से बनाएंगे, यह देखे यह इस space में और finish हम अपने, जो नया color लगाने वाले होगे, इसके बाद जिस next color का जो होगा, उससे हम अपनी डबल crochet को finish कर देंगे, और साथ में दोनों color लेते वे, एक cream एक blue बनाते वे, अपने पूरे round को complete कर लेंगे, और यह देखेगा, ध्यान रखेगा, कि जो इसके उपर है, यह cream color ही आए, जिससे के हमारा यह flower जो है, यह बन के flower जैसा look देंगे, यह देखेगे, इस तरह से हमारा पूरा हो गया, और इस round में बस हमें यह देखना है, कि इसके उपर यह flower आपका complete होता जाए, अब इस round में, जो की हमारा 5th round होगा, एक बार एक color से, मतलब first color से, एक बार second color से, और बस इसी तरह से हम देखे जैसे, एक नीला है, एक cream, तो बस यह ध्यान रखना है, cream वाले से, जो हो, इस cream वाले के उपर हो, कि हमारा यह एक flower complete हो जाए, इसी तरह से, एक बार दोनों आपके साथ चलेंगे, एक बार इस color से, एक बार इस color से, और इसके next round में, एक ही color से, पूरा round चलेगा, एक बार यह flower complete होना चाहिए, एक बार इसके लगा, दोनों color से, एक flower complete होने चाहिए, अगर आपके तीन color है, तो तीनों के, तो इसी तरह से, रिपीट करते वे, हम अपने required length, जितनी length हमें चाहिए होगी, जैसे यह वाली, जैसे मैंने बताई थी, इतनी पूरी हो जाएगी, तो हम उसके बाद अपना pattern बनाना बंद कर देंगे, और कोशिस करेंगे, कि जैसे यह नीचे देखे, half flower बने है, दो और एक इसी तरह से, ऊपर भी यह half flower बने, तो थोड़ा सा, मतलब समानता सी, दिखाई देगी, और आपको बार बर में दिखा पहले भी वोस वाले भी दिखाया था, पर्स थ्रेट में भी दिखाया था, इसमें भी कि हुक का साइज चेंज करने से आप देख सकते हो, कि यह मैं बना रही हूँ 3.5 mm से, और जो यह नीचे वाला पर्स है, यह बने बनाया था, 3.3 mm से बनाया था, और थोड़ी ओन की थि मैं लास्ट में जब यह लेंद पूरी हो जाएगी, तब आप यह चेंज भी बना सकते हैं, हैंडल वाला, इसके लिए हमें कुछ भी नहीं करना है, जितनी बड़ी आपको हैंडल चाहिए हो, उतनी बड़ी, यह मैंने 65 हैंडल, इसमें बनाया थे, 65 चेंज बनाई थी, और 55 चेंज बनाई थी, और उसके बाद, इस से चेंज के इस तरफ भी चेंज के इस तरफ भी बनाते हुए, यह 30 सी बना ली थी, 2 राउंड हमने बनाया था इसके और उसके बाद जैसे नॉर्मल एक चेंड बनायेंगे तो जैसे इसमें बनाया था है कि चेंड के इस तरब भी टर्न होकर चेंड के इस तरब भी बना बजार जाते हैं तो इसमें mobile carry कर सकते हैं या चोटे-मोटे बिंदी के पत्ते चोटे से पैसे रख सकते हैं तो आप जैसे चाहें वैसे इसको यूज कर सकते हैं तो अगर आप बहुत ही इजी है और ग्रैनी स्कॉयर से बना हुआ है इसे आप पोटली पर्स भी बना सकते हो त तब तक के लिए इंजॉय कोच दि थैंक यू हेलो फ्रैंस कैसे हैं आप लोग आज हम ये ग्रैनी स्कॉयर से मेरे इसमें जो अभी इससे पहले वीडियो डाला है उसमें अलग-अलग डिफ्रेंट डिजाइन डाली है तो सबसे पहले हम इस डिजाइन से स्टार्ट करेंग ये देखें ये ग्रैनी स्कॉयर से विघना गंगां हुआ है बिल्कुल सिंपल है इसको तो दिफ्रेंट डिफ्रेंट कलर मल्टी कलर से जो आपके पास थोड़ेधोड़े ऊन बचे हो उससे बना सकते है ऐ देखें ये अच्छी खाशी स्पैस है और ये साइड में हेंडी इसकी चौडाई हम नापके देखाते हैं, या होक और आपके हाथ पे उन पे भी डिपेंड करता है, यह हम cotton thread से और pulse वाले thread से भी बना सकते हैं, तो यह देखिए, साड़े साथ इंच इसकी चौडाई है, लंबाई है, और जो चौडाई है वो साड़े चार इंच है, तो इतन यहां से इस जगर से नीचे से जो base है, यहां से start होगा, तो सबसे पहले इसके लिए हम आपको जितना चाहिए हो, उतने बड़े base से start कीजिए, मैं यह 3.mm hook से बना रही हूं, और यह जो oon मेरे पास थोड़े थोड़े बचे हैं, मैं उन से बना रही हूं, तो इसको बनाने यह जो बिलकुल starting जिन्होंने की होगी, crochet बनाना वो भी इससे बना सकते हैं, तो एक, दो, तीन, चार, पान, थोड़ी धीली बनाएगा, छे, इसी तरह से 28 चन बनाके फिर मैं आपको दिखाती हैं